जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम। देखें, ये जो miller's experiment है, इसको दो व्यक्तियों ने किया था, एक यूरे और एक मिलर ने किया था। तो ये यूरे और मिलर एक्सपेरि यूरे और मिलर्स का जो ये एक्सपेरिमेंट है ना, ये पता है क्या करता है? ये एक्सप्लेन करता है, ये एक्चुअली एक्सप्लेन करता है कि हाल्डने और ओपेरिन की जो हाइपोथेसिस थी वो बिल्कुल सही थी। ये उसको प्रूव कर दिया इसने एक्चुअली। अब ये miller's experiment में किया क्या था उन्होंने, हमारे मिलर जी ने किया क्या था, आइए देखते हैं। देखें, उन्होंने एक ये सिस्टम लिया था, है ना। इस सिस्टम में उन्होंने क्या किया, मीथेन गैस लिया, और मीथेन गैस, अमोनिया गैस ली, वाटर लिया और हाइड्रोजन गैस ली। फिर इसमें इलेक्ट्रिकल स्पार्क प्रोवाइड किया और इलेक्ट्रिकल स्पार्क प्रोवाइड करने के बाद से 18 दिन तक इसे ऐसे रखा, फिर उनको आउटलेट में कुछ मिला। देखते हैं फिर से। देखिए, एक्चुअली उन्होंने वाटर लिया, मीथेन लिया, अमोनिया लिया और हाइड्रोजन गैस लिया। जो वाटर था वो तो तुरंत ऑब्वियसली 1800 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर उसको हीट किया गया तो ये इवेपोराइज इवेपोराइज हो जाएगा, वाटर वेपर हो जाएगा। फिर 75,000 वोल्ट इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की गई 18 दिन तक। और ये जो रेशियो लिया गया, अमोनिया जो था वो वन पार्ट था, मीथेन टू पार्ट था और हाइड्रोजन गैस टू पार्ट थी। और फिर हमने देखा कि 18 दिन बाद significant amount of organic molecules मिले, जैसे एलेनिन अमाइनो एसिड्स मिले, ग्लाइसिन मिले, एस्पार्टिक एसिड मिला। ऐसा इन्होंने किया क्यों था? देखें, ये जो हाई टेम्परेचर है और ये इलेक्ट्रिक स्पार्क है और ये जो कंडीशन है, एक्चुअली उन्होंने जो अर्थ के स्टार्टिंग कंडीशन में, स्टार्ट अर्थ जो बिल्कुल स्टार्टिंग कंडीशन में था, उसका एनवायरनमेंट था, उसकी सिचुएशन, उसकी कंडीशन थी, उसको उन्होंने रेप्लिकेट करने की कोशिश की थी, उसको लैब में क्रिएट करने की कोशिश की थी। मतलब लैब का जो हमारे अर्थ का जो स्टार्टिंग इन्वायरमेंट था उसको लैब में रिक्रिएट करने की कोशिश की थी। तो भाई 18 दिन में उन्हें मिल गए कई सारे अमाइनो एसिड्स। अगर लैब में सिर्फ 18 दिन में इतने सारे अमाइनो एसिड मिल सकते हैं तो आपको क्या लगता है कंडीशन चेंज होने पर और रियल कंडीशन में क्या मिलियंस ऑफ ईयर्स में इस बहुत सारे बायोमोलिक्यूल इवॉल्व नहीं हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। और एक्चुअली जब कंडीशन को चेंज किया इन्होंने, मिलर्स ने तो चलो ये दिया अमाइनो एसिड्स तो बना दिया है ना, अदर साइंटिस्ट ने बाद में जब कंडीशन को चेंज किया, जैसे अल्ट्रा वायलेट रेज ऐड किया गया, तो देखा गया कि अरे भैया हमें राइबोज शुगर मिल गए, कई सारे हेक्सोज शुगर मिले, नाइट्रोजनस बेसिस मिले, एल जैसे एडिनिन, गुआनिन, कई सारे पिगमेंट मिले, फैट मिले। ये क्या प्रूफ करता है? ये प्रूफ करता है कि इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल जो हैं उन्हीं से लाइफ ओरिजिनेट हुआ था।
इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बने, फिर बायोमॉलिक्यूल्स बने और बायोमॉलिक्यूल से लाइट लाइफ ओरिजिनेट हुआ था। इवन जो हमारे अर्थ पर मीट्रॉइड्स आती हैं, है ना, उल्का पिंड आते हैं, तो उनकी जब स्टडी की गई तो देखा गया कि उनके अंदर भी ऐसा ही कुछ सिचुएशन था। इसका मतलब कि सेम काइंड ऑफ सिचुएशन किसी न किसी ग्रह पे इस समय चल रहा है। तो लाइफ ओरिजिनेट होने का, लाइफ के इवॉल्व होने का यही तरीका है।